Tiger vs Pathan से पहले Suhana के साथ film बनाएँगे शाहरुख। अपनी बेटी Suhana को लेकर एक बड़े लेवल की एक्शन film बनाने जा रहे हैं। film के लीड रोल में Suhana ही होंगी। शाहरुख का बस एक्सटेंडेड कैमियो होने वाला है। ये एक स्पाई एक्शन film होने वाली है। इंडिया टुडे की पिछली रिपोर्ट के मुताबिक Suhana यहाँ एक एजेंट के रोल में नजर आएंगी। वहीं शाहरुख उनके हैंडलर बनेंगे। ये वो शख्स होता है जो मैदान पर गए एजेंट की बैकएंड से मदद करता है। बेसिकली सारा एक्शन Suhana के हिस्से ही आएगा। इस film को कहानी फेम सुजॉय घोष डायरेक्ट करेंगे। बॉलीवुड हंगामा में छपी खबर के मुताबिक नवंबर 2023 में film की शूटिंग शुरू होने वाली है। रिपोर्ट में कोट किए गए सोर्स ने बताया, इस film को शाहरुख और सिद्धार्थ आनंद मिलकर प्रोड्यूस कर रहे हैं। पठान की बम्पर कामयाबी के बाद सिद्धार्थ आनंद की एक्शन वाले स्पेस में पुख्ता इमेज बन चुकी है। मीडिया रिपोर्ट की माने तो शाहरुख इसी वजह से उन्हें Suhana वाली film पर चाहते थे। ये एक स्टाइलिश film है। ऐसे में मेकर्स चाहते हैं कि स्क्रिप्ट के action blocks, stunt design Siddharth Anand की देखरेख में रचे जाएं। प्लान है कि इस film को साल 2024 के अंत में रिलीज किया जाएगा। अगले साल के आखिरी वाले महीने पहले से ही पैक हैं। बताया जा रहा है कि आमिर खान की कमबैक film सितारे ज़मीं पर भी दिसंबर 2024 में सिनेमाघरों में उतरेगी। अक्षय कुमार की welcome to the jungle को भी दिसंबर में लाने का प्लान है। ऐसे में Suhana Shahrukh की film किस स्लॉट में रिलीज होगी, ये देखना होगा। बाकी काम की बात करें तो Suhana की पहली film the Archies शून्य सात दिसंबर 2023 को नेटफ्लिक्स पर आ रही है। हाल ही में film से पहला गाना सुनो भी रिलीज हुआ है। दूसरी ओर शाहरुख टाइगर तीन में नजर आने वाले हैं। film में उनका कैमियो होगा, वहां वो टाइगर को पाकिस्तान से बचा कर लाएंगे। सुजॉय घोष वाली film से फ्री हो जाने के बाद वो अगले साल अप्रैल या मई से Tiger vs Pathan की शूटिंग भी शुरू करने वाले हैं। सुजॉय घोष के निर्देशन में बन रही इस film को शाहरुख मार्च 2024 तक पूरा करना चाहते हैं। उसके बाद वो सलमान खान के साथ Tiger vs Pathan शुरू करेंगे। सुजॉय घोष वाली film नवंबर में शुरू होगी और उसकी शूटिंग इंडिया और विदेशों में करीब छह महीनों तक चलेगी। रेड चिलीज एंटरटेनमेंट Suhana को बड़े पर्दे पर लॉन्च करने के लिए एम्बिशियस film बनाने जा रहा है।